हाय फ्रेंड्स, आज फिर से हम और एक नई रेसिपी के साथ आए हैं। आपको सिखाएंगे जूसी Crispy Chicken Pakoda कैसे बनते हैं बड़े आसानी से। देखिए, आप इसका आवाज़ भी सुन सकते होंगे कितना क्रिस्पी है। खाने में भी बहुत ही टेस्टी एंड डिलीशियस है।
अगर मेरी वीडियोस अच्छी लगती है, लाल सब्सक्राइब का बटन दबाएं, साथ में बेल आइकन प्रेस कर दें।
फर्स्ट एक बाउल ले रहे हैं और उस पर 1 KG chicken वॉश किया हुआ हम ऐड कर रहे हैं। और ये देखिए, अदरक लहसुन पेस्ट, नमक, मिर्ची पाउडर, हल्दी पाउडर, जीरा पाउडर और corn flour, besan, चावल का आटा, कुछ पुदीना पत्ता, एक अंडा और food colour और एक नींबू। देखिए, हम चिकन में फर्स्ट एक नींबू का रस डाल रहे हैं और फिर नमक 1 चम्मच डाल रहे हैं, फिर 2 चम्मच अदरक लहसुन पेस्ट डाल रहे हैं, फिर 2 चम्मच मिर्ची पाउडर, हाफ चम्मच हल्दी पाउडर, हाफ चम्मच जीरा पाउडर और 3 चम्मच corn flour और 2 चम्मच besan और 2 चम्मच चावल का आटा और हाफ चम्मच food colour और एक अंडा और कुछ पुदीना पत्ता। इसको डालकर बहुत अच्छी तरीके से मिक्स कर रहे हैं। मिला लीजिए आप, इस तरीके से मिलाइएगा। देखिए, हम इसको फ्रीज़र के अंदर रख रहे हैं 30 मिनट के लिए। इससे बहुत अच्छे से अपना मसाला सेट हो जाता है चिकन पर। ये देखिए, हमारा 30 मिनट हो चुका है, यानी आधा घंटा हो चुका है। हम फ्रीज़र से बाहर निकाल लिए।
और आपको दिखा रहे हैं किस तरीके से फ्रीज़र में रहने से बहुत अच्छा बनता है। आप भी रखिएगा ज़रूर, आपके पास टाइम हो तो आप रखिएगा फ्रीज़र में। और एक कढ़ाई में ऑयल गरम किए और फिर इस पर चिकन के पीसेस ऐड कर रहे हैं। देखिए, हाफ अभी फ्राई करेंगे और हाफ फिर दूसरी बार फ्राई करेंगे। पाँच मिनट तक आपको इस पर चम्मच लगाना नहीं है, वरना इसकी कोटिंग निकल जाएगी। गैस का फ्लेम हाई रखना है। पाँच से दस मिनट के अंदर इस तरीके से चिकन पकोड़ा फ्राई हो जाता है। आप, हम बाहर निकाल रहे हैं, आप भी इस तरीके से निकालिएगा। फिर से और हाफ इस तरीके से फ्राई किए हैं। आप देख सकते हो थोड़ा सा नरम है और इसको ठंडा होने के बाद फिर से हम फ्राई करेंगे ऑयल गरम करके। इससे चिकन पकोड़ा बहुत क्रिस्पी हो जाती है, बहुत ही टेस्टी लगती है। हम इसको अपने घर पर बनाते हैं, हमारे घर वालों को बहुत पसंद है, हमारे बच्चों को बहुत पसंद है। हम इस तरीके से अपने घर में चिकन पकोड़ा बनाते हैं और आपसे आज शेयर कर रहे हैं। आपको पसंद आए तो इस तरीके से फॉलो कीजिए। देखिए फिर से ऑयल गरम किए और इस पर फिर से चिकन पकोड़ा ऐड कर रहे हैं। फिर इसको पाँच से दस मिनट और फ्राई करेंगे। गैस का फ्लेम हाई रखना है। देखिए हमारा चिकन पकोड़ा बिल्कुल रेडी है। है ना बहुत इजी। आपको इस तरीके से हमारा रेसिपी पसंद आती है तो दूसरी बार देखने के लिए आपको हमारा चैनल COOKMASTER को सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन को दबाइएगा ताकि हम जो इजी इजी रेसिपी डालें आपके पास पहले नोटिफिकेशन मिले और आप इजीली फ्री से देख सकें।
देखिए, हमारा चिकन पकोड़ा बिल्कुल रेडी है। अब हम जा रहे हैं अपने फैमिली के साथ एंजॉय करने। और आप भी अपने घर पर बनाइए, अपने फैमिली के साथ खाइए और कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स पर बताइएगा। अगर पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। हमारे चैनल में नए हो। देखिए, हम कुछ इस पर मिर्ची और प्याज डाल रहे हैं। और कुछ पुदीना पत्ता गार्निश के लिए और टमाटो केचप, चिल्ली सॉस लगाकर हम खा रहे हैं। आपको जैसा पसंद आप खाइए। हमें दुआओं में याद रखिए। Thank you.